हलो फ्रेंट्स आज की रेसिपी है पके हुए पपीते की प्यूरी सो बेनिफिट ऑफ पपाया पपाया जो है फाइबर और प्रोटीन का भंदार माना जाता है ये डाइजेसिन इंप्रूफ करता है साथ ही साथ स्कीन और इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है रेसिपी स्टार्ट करते हैं यहां मैंने एक पका हुआ पपीता लिया इसके कुछ स्लाइस कट करके इसके छिलके को निकाल लिया नेक्स्ट इस स्लाइस को मैं मिक्सर ग्राइंडर में एड करती हूं जिससे कि एक फाइन प्यूरी बन जाएगा अब आप इस प्यूरी को 6 months के baby को देने के लिए बना रहे हैं तो आप इतले चान कर दीजे और अगर around 9-10 months के baby के लिए बना रहे हैं तो स्रिफ blend करके भी उन्हें खिला सकते हैं ये उनके तितिंग में भी help करता है तक दो बेगा बदेगा झाली के लिए बना रहे हैं